कि अलोस्तो जسمि शेलोंनायक फ्री नाइज में आप सब्सक्राइब का सुआज थे हैं अज़कास को वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे डूएल ट्रीपिल या माल्टिबल मोनिटरर्स लूड आप करते हैं डिकस्टॉप या लाप्टॉप से मैं डूएल मोनिटरर्स लूड र करने आते हो वो कैसे करते हैं आप जान लेएजिए multiple monitor setup करने के लिए आपके पास extra port होना चाहिए like VGA HDMI DVI और DisplayPort multiple monitor setup करने के लिए कुछ product है जिसके मदद से बड़ी आसनी से multiple monitor setup कर सकते हो like USB to DisplayPort या VGA to HDMI या HDMI to VGA और DVI to HDMI और VGA Hub या HDMI Hub इन सारे product के मदद से बड़ी आसनी से multiple monitor setup कर सकते हो और इन सारे product का link आपको रेस्टूस ने मिल जाएगा आप वह पर जाके देख सकते हो तो चलिए हम multiple monitor setup कर लेते हैं मेरा इस laptop पर VGA port है और मेरा display का input port है VGA port इसलिए मैं बड़ी आसनी से connect कर पाऊगा अगर आपको laptop पर HDMI port है और आपके पास VGA port है उसके लिए आप HDMI to VGA adapter यूज़ कर सकते हो अगर आप एक port में बहुत सारा monitor connect रोना आते हो इसके लिए आप VGA Hub या HDMI Hub ले सकते हो अगर देख लिए मैं मेरा monitor को मेरा laptop पर connect कर लिया उसके बाद आप keyboard से Windows plus P प्रेस कीजिए आपके पास laptop है तो उसमें Hudson key में एक key होता है जो की projector की है नर्मल है की A4 या A5 में होता है उससे प्रेस कीजिए और वहां से आप snap कीजिए आप आपका दूसरा monitor को कैसे से यूज़ करना आते हो सबसे पहला होता है PC screen only इसका मतलब आप only display आपका PC में ही देख पाऊगे इसके बाद second duplicate इसका मतलब आप जितना भी monitor काया आपका laptop या desktop पर उन सभी में एक ही screen आएगा तिसरा extend नॉर्माली इस option को यूज़ करने के लिए multiple monitor setup करते है और इसका मतलब आपका display extend हो जाएगा चौथा option second screen only इसमें आप दूसरा monitor देख पाऊगे और आपका monitor आप रहेगा या आप display सेटिंग में जाके इस option को यूज़ कर सकते हो इस ताइम मेरा laptop पर extend option चालू है और जैसे मैं sword एक्टोब only two select किया और देख लीज़े only मेरा monitor चालू है मेरा laptop पर screen off है और उसके पाद देखिए मैं duplicate option select किया और देख लीज़े दोनों screen में same आ रहा है दोस्तों वीडियो चलेके तो like and share कीजिए उसके साथ-साथ comment करना मत भूलिए और सबसे ज़लवी बात मेरे icr computer mobile and internet video पाने के लिए मेरे जान सब्सक्राइब कीजिए and thanks for watching क्ड़त और देखिए जदान के रखेब के दिए है